PCS current news programme में आपका स्वागत है। PCS Current News में चर्चा का विषय है, eSanjeevani से जोड़ा जाएगा Ayushman Bharat Digital Mission. राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण यानी NHA ने अपनी प्रमुख योजना Ayushman Bharat Digital Mission यानी ABDM को टेलीमेडिसिन सेवा eSanjeevani के साथ जोड़ने की घोषणा की है। इस कदम से eSanjeevani के मौजूदा उपयोगकर्ता आसानी से अपना Ayushman Bharat Health Account यानी ABHA बना सकेंगे और स्वास्थ्य संबंधी अपने मौजूदा रिकॉर्ड से उसे जोड़ सकते हैं। eSanjeevani स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक महत्वपूर्ण योजना है। eSanjeevani सेवा दो वेरिएंट में उपलब्ध है। eSanjeevani आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र यानी ABHWC। यह डॉक्टर टू डॉक्टर टेलीमेडिसिन सेवा है जो सरकार को ग्रामीण क्षेत्रों एवं पृथक समुदायों में सामान्य एवं विशिष्ट स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने में सक्षम बनाती है। और eSanjeevani OPD यह देश भर में मरीजों को उनके घरों से सीधे डॉक्टरों से जोड़ने का कार्य कर रही है। ये सेवाएं देश के लिए एक मजबूत, अंतर संचालित और समावेशी डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम का निर्माण कर रही हैं। जान लेते हैं टेलीमेडिसिन के बारे में। यह स्वास्थ्य देखभाल के क्षेत्र में स्वास्थ्य सेवा प्रदान करने के लिए तकनीक आधारित उभरती हुई शैली है। यह स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर को दूरसंचार प्रौद्योगिकी के माध्यम से दूर बैठे रोगी की जांच एवं उसका उपचार करने की सुविधा प्रदान करती है। इसके उपयोग से स्वास्थ्य सेवा प्रदान करने के समय तथा लागत दोनों में काफी कमी आती है। अब बात कर लेते हैं eSanjeevani के बारे में। यह डॉक्टर टू डॉक्टर टेली परामर्श संबंधी प्रणाली है जिसका कार्यान्वयन आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र यानी ABHWC कार्यक्रम के तहत किया जा रहा है। इस सेवा के अंतर्गत वर्ष 2022 तक हब एंड स्पोक मॉडल का उपयोग करते हुए देश भर के सभी 1.5 लाख स्वास्थ्य एवं कल्याण केंद्रों में टेली परामर्श प्रदान करने की योजना है। जान लेते हैं Ayushman Bharat Digital Mission यानी ABDM के बारे में। इस मिशन को सितंबर 2021 में लॉन्च किया गया था। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के तहत स्थापित राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण यानी NHA इसकी कार्यान्वयन एजेंसी है। इसका उद्देश्य सभी नागरिकों को अस्पतालों, बीमा फर्मों एवं आवश्यकता पड़ने पर इलेक्ट्रॉनिक रूप से स्वास्थ्य रिकॉर्ड तक पहुंचने में मदद करने हेतु डिजिटल स्वास्थ्य आईडी प्रदान करना है। यह स्वास्थ्य आईडी प्रत्येक नागरिक को प्रदान की जाएगी जो उनके स्वास्थ्य खाते के रूप में भी कार्य करेगी। इस स्वास्थ्य खाते में प्रत्येक परीक्षण, प्रत्येक बीमारी, डॉक्टर से अपॉइंटमेंट, ली गई दवाओं और निदान आदि का विवरण होगा। स्वास्थ्य आईडी निःशुल्क व स्वैच्छिक है। यह स्वास्थ्य डेटा का विश्लेषण करने, स्वास्थ्य कार्यक्रमों के बेहतर नियोजन, बजट तथा कार्यान्वयन आदि की सुनिश्चितता में भी मदद करेगी।